हेलो गाइस तो स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Ankit Singh. और जैसे कि आप सभी को होता है, मेरा भी नाम अंकित। और गाइस जब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। और अगर आप MAH LLB(3 year 5 year किसके भी स्टूडेंट तो आपके रिगार्डिंग एक बहुत ज़रूरी अपडेट आ गई है। और अपडेट ये है कि अगर आप किसी भी मतलब कास्ट में कैटेगरी में लाई करते हो, जैसे कि आप ओबीसी हो, एससी हो, एसटी, किसी भी कैटेगरी में अगर आप लाई करते हो तो आपके लिए सीईटी सेल खुद CASTE VALIDITY के लिए वो आपको फॉर्म फिल करने के लिए बताया जा रहा है। तो जैसे कि आप अगर अपने वेबसाइट पे जाओगे तो यहाँ पर एक नया नोटिस आया आपके लिए, CVC नोटिस, यानी कि CASTE VALIDITY CERTIFICATE notice. तो देखो, हाँ, मैं इसको ओपन करता हूँ। तो जैसे इसमें मैं आपको बता दूँ इसमें क्या दिया गया है। तो जैसे कि मैं इसको पहले वाइट स्क्रीन करता हूँ, तो देखो, appeal to all candidates seeking admission to professional courses in their academic year 2021 to 22 to apply for caste validity certificate यानी कि CVC after filling online CET application form। तो देखो, जिन जिन स्टूडेंट ने सीईटी एप्लीकेशन फॉर्म भरा था, ठीक है, यानी कि जो मतलब एग्जाम देने के लिए सीईटी के एप्लीकेशन फॉर्म भरा था, उनको बताया जा रहा है कि वो अगर उनको एडमिशन लेना है तो उनको CASTE VALIDITY CERTIFICATE जो है वो बनवा अप्लाई कर देना है उसके लिए, ठीक है, अगर उन्होंने अभी तक नहीं किया हो तो देख सकते हो, जैसे कि इसमें लिखा है as per direction of honourable supreme court, supreme court यानी कि हमारे जज, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट जो है हमारा कोर्ट, तो उससे कहा गया caste validity certificate is an essential document. तो वो जो है एक एसेंशियल डॉक्यूमेंट है एडमिशन लेने के लिए प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए, कोर्सेज में, ठीक है। और आगे दिया है CET cell is giving detail guideline to all concern candidate and appealing them to follow the following step for completing process of filling in and submitting the application for obtaining the caste validity. तो सीईटी सेल आपको एक आपको डिटेल गाइडलाइन और एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि किस तरीके से आप अपना जो पूरा प्रोसेस कैसे फॉलो करोगे और अपनी जो CASTE VALIDITY CERTIFICATE है उसको कैसे सबमिट करोगे ऑनलाइन, वो भी, ठीक है। तो देखो आपको क्या करना है, गो टू वेबसाइट भारत बढ़ती भारती बढ़ती लिखा है B A R T I dot Maharashtra dot G O V dot I, आपको ये जो यही वेबसाइट पे जाना है, ठीक है। उसके बाद click on log in button given in the left side of page. तो आपको जो लेफ्ट साइड में एक लॉगिन बटन होगा उस पर क्लिक करना है। क्लिक ऑन न्यू रजिस्ट्रेशन, तो वहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा क्लिक ऑन न्यू रजिस्ट्रेशन। तो फिर कुछ इस तरह के एक बड़े सा विंडो ओपन होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको जो भी डिटेल मांगी जाएगी fill on fill in the detail, fifth में देखो fill in the detail online, जो भी डिटेल होगा वो सब आप दे देना, gender, UDI number, mobile number सब दे देना, ठीक है। क्रिएट प्रोफाइल, तो आपकी प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगी। And apply online the caste validity certificate to the concern district caste verification committee and enclose the copy of फिर मतलब फिर इसके बाद आपकी जो है आ, बन जाएगी आपकी जो कास्ट CVC, ठीक है। उसके बाद यही यही दिया, candidate are advise to note that caste validity certificate is mandatory for all category candidate belonging to state of Maharashtra seeking admission to professional. अब जनरल स्टूडेंट जो ओपन कैटेगरी में लाई करते हैं उनके लिए ये नहीं होता है यार, जो कैटेगरी में होते हैं उनके लिए ही CASTE VALIDITY CERTIFICATE जो होती है मैंडेटरी होती है, ठीक है। तो ये सब आपको इसमें समझ ही आ गया होगा। तो बस जाओ जाके यार, अगर आपने नहीं किए तो जाके इस तरीके से फॉर्म सबमिट कर दो, ठीक है। तो बस अगर वीडियो पसंद आई हुई तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना यार। वीडियो एंड करता हूँ, थैंक यू.